आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Joseph Addison के द्वारा लिखा गया एक एसे Will Wimble का दूसरा पार्ट। इसका पहला पार्ट हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जिन लोगों ने पहले पार्ट को नहीं देखा है आप उस लिंक पे क्लिक करके पहला पार्ट देख सकते हैं और उसके बाद ही आप ये दूसरा पार्ट देखें, तभी आपको ये पार्ट समझ में आएगा। देखिए, पहले पार्ट में हमने क्या डिस्कस कर लिया था कि जो सर रोजर हैं ये बता रहे हैं Joseph Addison को, ये सर रोजर बता रहे हैं Joseph Addison को किसके बारे में बता रहे हैं, ये Will Wimble के बारे में बता रहे हैं, इनकी कुछ क्वालिटीज को गिनवा रहे हैं। और अभी तक कितनी क्वालिटी ये गिनवा चुके हैं कि सबसे पहले कि जो Will Wimble हैं इनके अंदर एक क्वालिटी है कि ये कुत्तों के झुंड को भी क्या कर सकते हैं, अपने कंट्रोल में कर सकते हैं, उन पर क्या कर सकते हैं, शिकार कर सकते हैं। शिकार करना उनको मारना नहीं है, यहां पर उनको अपने बस में कर लेना है। तो ये Will Wimble के अंदर एक क्वालिटी है कि ये कुत्तों के झुंड को भी अपने बस में कर लेते हैं। अगली क्वालिटी ये है कि जो लोग खरगोश पकड़ना नहीं जानते या उन्हें खरगोश पकड़ने में सफलता नहीं मिलती है तो Will Wimble उसके बिल्कुल अपोजिट है। ये खरगोश पकड़ने के लिए बिल्कुल फेमस हैं, खरगोश ये आसानी से पकड़ लेते हैं। इसके अलावा ये बहुत ही अच्छे फिशरमैन भी हैं। Will Wimble एक well versed in all the little handicrafts. Will Wimble जो हैं ये हैंडीक्राफ्ट्स बनाने में भी क्या हैं, एक्सपर्ट हैं, वेल वर्स्ड हैं। किस तरह से दोस्तों, जैसे कि आपने देखा होगा कि औरतें क्रोशिया से या फिर सलाई से आप लोगों के क्या बुनती थी पहले टाइम में, जाड़ों में पहनने के लिए जर्सी, स्वेटर, सॉक्स या फिर वो बुनती थी ग्लव्स। तो ऐसे कामों में भी ये Will Wimble क्या है, एक्सपर्ट हैं। Make a may fly to a miracle. और ये किस चीज के लिए जाने जाते हैं, पतंग बनाने के लिए भी जाने जाते हैं। पतंग नहीं, ये बहुत ही बढ़िया पतंग बनाते हैं, इतनी बढ़िया पतंग बनाते हैं कि ये वहां पर फेमस हैं। और उससे भी अच्छी एक और चीज बनाते हैं ये, वो है एंजल रोड्स। एंजल रोड्स क्या होती है, जो आपने देखा होगा मछली पकड़ने के लिए एक डंडे में आगे कांटा लगा दिया जाता है, उस रोड्स को बोलते हैं। उन्हें भी ये बहुत अच्छी तरह से बनाते हैं। इसके अलावा इनका नेचर बहुत अच्छा है। नेचर अच्छा होने के साथ साथ इनकी उठ बैठ जो है ना वो बहुत ही बड़े बड़े लोगों में है। तो अभी तक सर रोजर ने Joseph Addison को इतनी बात बता दी है, अब ये आगे की बात बताएंगे, ठीक है। तो हम बढ़ते हैं आगे की बात सुनने के लिए कि सर रोजर Joseph Addison को और क्या Will Wimble के बारे में बताएंगे। तो शुरू करते हैं।
Sir Roger was proceeding in the character of him. Sir Roger जो हैं Joseph Addison को बता रहे थे किसके बारे में, Will Wimble के बारे में आगे बता ही रहे थे। When we saw, हमने तभी देखा, him make up to us, हमने देखा कि वो मेक अप टू अस का मतलब है कि वो हमारी तरफ ही आ रहे थे। विद टू और three hazel twigs in his hand that he had cut in Sir Roger's wood. उन्होंने, हमने क्या देखा कि वो हमारी तरफ आ रहे थे और उनके हाथों में क्या थी, दो तीन छड़ी थी, दो तीन चाबुक थे जो उन्होंने काटे थे। कहां से, सर रोजर के ही बगीचे से उन्होंने काटे थे। As he came through them in his way to the house, और ये कहां से काटे थे उन्होंने, सर रोजर के बगीचे से काटे थे जब वो सर रोजर के घर पर ही आ रहे थे। देखिए उन्होंने चाबुक लाने का वादा किया था सर रोजर से, सर रोजर के घर पे आ रहे थे और आते समय उन्होंने क्या किया, उनके ही बगीचे से चाबुक काट लिए, उनके ही बगीचे से छड़ी काट ली और आकर किसको गिफ्ट दे दी, सर रोजर को ही उन्होंने आकर गिफ्ट दे दी। It was very much pleased to observe on one side, ये मेरे लिए, यहां पर देखिए आई जो इस्तेमाल हुआ है यहां पर Joseph Addison के लिए हुआ है। I was very much pleased, मुझे ये देखकर बहुत ज्यादा खुशी हुई, टू ऑब्जर्व, ये नोटिस करके बहुत ज्यादा खुशी हुई। One on one side the hearty and sincere welcome with which Sir Roger received him, मैंने देखा कि सर रोजर ने उन्हें बड़े ही दिल से उनका स्वागत किया है, ये देखकर मैं बहुत खुश हुआ। एंड ऑन द अदर, और दूसरी साइड मैंने क्या देखा, द सीक्रेट जॉय, मैंने एक सीक्रेट जॉय भी देखा, which his guest discovered at sight of the good old knight. और मैंने क्या देखा कि उनका जो गेस्ट है, मतलब कि Will Wimble है, उनकी, उनके अंदर भी एक जॉय था, सीक्रेट जॉय था। किस तरह का, कि अब मैं इनके घर पे आ गया हूं, छह सात दिन मैं यहाँ पर रहूंगा, मुझे अच्छी अच्छी डिशें जो हैं वो खाने के लिए मिलेंगी, चलो कुछ दिन कहीं पर रुकने का तो मुझे मौका मिला। After the first salute were over, जैसे ही उन दोनों का फर्स्ट सैल्यूट मतलब जैसे ही वो दोनों एक दूसरे के गले मिले, ये सारे जो काम होते हैं पहली बार मिलने वाले जो खत्म हुए, इसके बाद क्या हुआ, देखिए इसके बाद Will Wimble कहते हैं सर रोजर से, will desire, Wimble जो है वो डिजायर करते हैं, एक ऐसी इच्छा व्यक्त करते हैं किससे, सर रोजर से। वो कहते हैं to lend him one of his servants, वो कहते हैं कि मुझे, मेरे लिए आप एक अपना सर्वेंट भेज दो। क्यों भेज दो, क्या लेने के लिए भेज दो, to carry a set of shuttlecocks. वो कहते हैं कि क्या लेने के लिए भेज दो, to carry a set of shuttlecocks, मैं कुछ सेटल कॉक्स को लेकर आया हूं। ही हैड विद हिम, जो वो अपने साथ लाए हैं, इन ए लिटिल बॉक्स, एक छोटे से बॉक्स में।
सेटल कॉक क्या होता है दोस्तों, पहले आप ये जान लीजिए। देखिए, जब आप बचपन में खेलते थे चुड़िया बल्ला जिसे हम कहते थे, जो चुड़िया होती है उसी को सेटल कॉक्स कहा जाता है, क्योंकि देखिए इसमें जो है ना पंख टाइप की चीजें आगे लगी होती हैं। आपने देखा ही होगा, खेला भी होगा, और नहीं भी खेला होगा तो आपको डेफिनेटली पता होगा कि चिड़िया हम किसे कहते थे बचपन में, ठीक है। तो ये एक इसी तरह का डब्बा अपने साथ लेकर आए हैं, इसीलिए इन्होंने सर रोजर से कहा है कि उस डब्बे को अपने किसी नौकर से मंगा लो। क्यों ये लेकर आए हैं? क्योंकि टू ए लेडी, ये देंगे किसी एक लेडी को देंगे, that lived about a mile off, जो रहती है यहां से तकरीबन थोड़ी सी माइल दूर ही या फिर एक माइल दूर रहती होगी, ज्यादा से ज्यादा वो इतनी दूर रहती है, उसके लिए लेकर आए हैं। To whom it seems he had promised such a present for above this half year. और ये प्रेजेंट जो है ना, उस लेडी से इन्होंने कब प्रॉमिस किया था, कब देने का वादा किया था, हाफ ईयर बिफोर, लगभग छह महीने पहले इन्होंने वादा किया था उस लेडी को ये देने का। Sir Roger's back was no sooner turn, जैसे ही सर रोजर की बैक हमारी तरफ से मुड़ी, मतलब सर रोजर ने अपने नौकर को बुलाने के लिए गए कि जाओ भाई उस लिटिल बॉक्स को ले आओ जिसमें सेटल कॉक्स रखे हुए हैं। जैसे ही वो वहां से गए, बट ओनेस्ट विल, जो ओनेस्ट विल है, बिगिन टू टेल मी। अब यहां पर मी कौन है? Joseph Addison है। Joseph Addison से बात करना स्टार्ट कर दिया किसने? Will Wimble ने, क्योंकि ये एक बहुत ही बातून किस्म के इंसान है। Of a large cock peasant that he had sprung in uh, one of the neighboring woods, और बताने लगे एक किस्सा कि उन्होंने कैसे एक बड़े कोक पीजेंट मतलब एक बड़े कबूतर को अपने पास के जंगल में ही भगाया था। With two or three other adventure of the same nature, और उन्होंने मुझे दो तीन किस्से इसी तरह के बताए, जिस तरह का उन्होंने बताया कि मैंने कैसे एक बार अपने पास के जंगल में ही एक पीजेंट को, बड़े पीजेंट को भगाया था, उसी तरह के उन्होंने दो तीन किस्से भी बताए। ओड एंड अनकॉमन, यहां पर देखिए Joseph Addison बता रहे हैं किसके बारे में, Will Wimble के बारे में बता रहे हैं कि ये जो आदमी है ना बड़ा ही ओड है, बड़ा ही अनकॉमन है, ऐसे लोग देखने में आ, मतलब देखने के लिए ज्यादा नहीं मिलते हैं ऐसे characters. Are the game that I looked for, लेकिन Joseph Addison कहते हैं कि मुझे ऐसे करेक्टर से बात करना हमेशा अच्छा लगा है, एंड मोस्ट डिलाइटेड इन, और मुझे क्या कहते हैं यहां पर कि ऐसे ओड और अनकॉमन करेक्टर जो है ना, जिनकी मैं हमेशा से तलाश करता था, ऐसे लोगों से मैं बात करना चाहता था जो लोग मुझे खुशी देते हैं एक तरह से, ऐसा ही करेक्टर किसका है, Will Wimble का है। फॉर विच रीजन, और यही कारण है आई वॉज मच प्लीज्ड, यही कारण है कि मैं बहुत ज्यादा उनसे बात करने के बाद खुश हुआ, with the novelty of the person that talk to me, और क्या देखकर खुश हुआ उस बंदे, वो बंदा कितना नोबल है ये देखकर मैं खुश हुआ। As he could be for his life with the spring of the peasant. मुझे उनसे बात करते समय ऐसा लगा कि वो अपनी पूरी की पूरी लाइफ इस पीजेंट के बारे में बताते हुए निकाल देंगे। मान लीजिए आज वो मेरे पास खड़े हुए हैं, मुझे बता रहे हैं उस पीजेंट के बारे में, जब वो कहीं और जाएंगे तो किसी और को बताएंगे उस पीजेंट के बारे में। अगर वो बताने पे आए तो पूरी जिंदगी इस पीजेंट का किस्सा ही वो बताते रहेंगे लोगों को। And therefore listen to him with more than ordinary attention. मैंने इसीलिए उन्हें क्या दी, मोर देन अटेंशन दी, मतलब जितना मेरे को अटेंशन उन्हें देना चाहिए था मैंने उससे भी ज्यादा अटेंशन उन्हें दे दी, क्योंकि उनके बताने का तरीका ही ऐसा था। उन्होंने छोटी सी बात को इस तरीके से बताया कि मैं भी उनकी बातों में खो गया कि वो मतलब किस तरह से उस बात को प्रेजेंट कर रहे हैं। तो मैंने इसीलिए उन्हें इतनी अटेंशन दे दी जितनी कि मुझे एक आदमी को नहीं देनी चाहिए थी। In the midst of this discourse the bell rung to dinner. और हम दोनों बातचीत कर ही रहे थे, Joseph Addison और Will Wimble जो है दोनों बातचीत कर ही रहे थे। इस बातचीत के दौरान उन्हें पता ही नहीं चला कि डिनर का टाइम कब हो गया। उन दोनों को पता ही नहीं चला बातचीत में कि डिनर का टाइम कब, कब हो गया। Where the gentleman I have been speaking of had the pleasure of seeing the huge jack. और वे दोनों जो बात कर रहे थे ना, Joseph Addison और Will Wimble, उनके बात, बात करते करते डिनर का टाइम हो गया और अब वो जा रहे हैं किस तरफ, डिनर करने के लिए, डिनर की टेबल की तरफ जा रहे हैं और वो प्लेजर लेंगे किसका, ह्यूज जैक का। वो जो सुबह ही मछली भेजी थी ना Will Wimble ने, उसका वो मजा लेंगे डिनर में, उनको वो मछली खाने के लिए मिलेगी। कौन सी मछली, ही हैड कोट, जो मछली उन्होंने सुबह ही पकड़ी थी। Served up for the first dish in the most sumptuous manner. और इस मछली को बनाया गया, गया होगा किसमें, समचुअस मैनर में, मतलब एक स्प्लेंडेड मैनर में, एक बड़े ही बढ़िया तरीके से उसमें अच्छे अच्छे मसालों का प्रयोग किया गया होगा, अच्छी अच्छी उसमें तेलों का इस्तेमाल किया गया होगा, तो उसे बड़े ही समचुअस मैनर में बनाया गया होगा उस मछली को। Upon our sitting down to it he gave us a long account how he had hooked it. और जैसे ही हम खाने के लिए बैठे इस मछली को, तो उसने और अपनी बातें चालू कर दी। किस तरह की बातें चालू कर दी कि उसने किस तरह से इस मछली को हुक किया है, किस तरह से इस मछली को पकड़ा है। देखिए ये इतना बातूनी इंसान है कि डिनर के टाइम पर भी चुप नहीं रहेगा, खाते समय भी चुप नहीं रहेगा। और जिस मछली को ये खा रहे हैं उसी मछली के बारे में कह रहा है, बता रहा है कि किस तरह से मैंने इस मछली को पकड़ा था, ये बता रहे हैं। और प्लेड विद it, और किस तरह से इसके साथ प्ले किया। प्ले करने का मतलब है जब मछली जो है जाल में आ जाती है तो वो फड़फड़ाती है, फड़फड़ाना का मतलब होता है प्ले। तो ये उसके फड़फड़ाने को देख रहे थे। फोइल्ड इट, फोइल्ड इट का मतलब है और जब ये मछली जो है ना फड़फड़ा के क्या कर गई, थक गई। And at length drew it out upon the bank, और मैंने उसके बाद जब ये मछली फड़फड़ाकर थक गई तो मैंने उसे बैंक की तरफ, किनारे की तरफ खींच लिया जहां पर मैं खड़ा हुआ था। With several other particulars that lasted all the first course, और जब डिनर के डिनर हम कर रहे थे उस समय पर ही इन्होंने हमें इस तरह के कई किस्से और बता डाले। A dish of wild that came afterwards furnished conversation for the rest of the dinner. जब हमने डिनर अपना ऑलमोस्ट खत्म कर लिया था तो ए डिश, एक और डिश आई। क्या डिश आई ये? वाइल्ड मतलब जंगली और फॉल मतलब एक पक्षी, एक जंगली पक्षी का जो सूप टाइप की चीज एक बार फिर से आई हमारे सामने, जो हमने अपना डिनर खत्म करने के बाद पिया। लेकिन उस दौरान भी Will Wimble अपने किस्से बताए जा रहे थे। Which concluded with a late conversation of Wimble's for improving the quail pipe. और उसमें भी सूप पीने के बाद में डिनर तो हमारा खत्म हो ही गया था, सूप भी हमारा खत्म होने वाला था, उस पल में भी उन्होंने क्या किया, अपना एक किस्सा बता डाला कि, कि कैसे उन्होंने क्वेल पाइप को इंप्रूव किया था। बढ़ते हैं आगे। Upon withdrawing into my room after dinner, जैसे हम लोग डिनर करने के बाद अपने अपने कमरों में पहुंचे, और मैं भी, Joseph Addison कह रहे हैं, मैं भी अपने कमरे में पहुंचा। I was secretly touched with with compassion towards the honest gentleman that had dined with us. और वो कहते हैं कि जब मैं अपने कमरे में पहुंचा था तो सीक्रेटली टच मतलब कि उसकी यादें, उसकी बातें मेरे दिमाग में आने लगी। किसकी बातें? जिस आदमी के साथ हमने डिनर किया था, जो हमारे साथ बकबक कर रहा था। ये किस तरह की यादें हैं, मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताना चाहूंगा। मान लीजिए आप एक शादी में गए, वहां पर आपने एक सुंदर सी ब्यूटीफुल सी परी जैसी लड़की को देखा। उसको देखने के बाद आपको वो अच्छी लगी, आप घर भी आएंगे ना तो उसकी इमेज आपके माइंड में चलती रहेगी। तो ऐसा ही हुआ यहां पर जोसेफ के साथ भी। उन्होंने खाने के समय Will Wimble से बात की और विम्बल इतने ज्यादा बोले कि वो अपने कमरे में आने के बाद भी, अपने रूम में आने के बाद भी उनकी बातों पर विचार कर रहे हैं, उनकी बातें जो हैं उनके दिमाग में चल रही हैं। एंड कुड नॉट, वो नहीं चाह रहे थे ऐसा कुछ भी, बट कंसीडर, वो उन्होंने ना चाहते हुए भी उनकी बातों पर थोड़ा सा गौर फरमाया कि उन्होंने क्या बकबक की थी। With a great deal of concern, और उन्हें जो है ना एक बात समझ में आई, उन्हें समझने के बाद क्या चिंता हुई, how so good an heart and such busy hands were wholly employed in trifles. उन्हें क्या पता चला कि एक इतने अच्छे दिल का इंसान जो है वो छोटे-छोटे कामों में अपने, अ, टैलेंट को बेकार कर रहा है। उसके अंदर काम करने की जिज्ञासा भी है, स्किल्स भी हैं, लेकिन वो ट्रिफल्स में, छोटे-छोटे कामों में अपने आप को बिजी रखे हुए है। That so much humanity should be so little beneficial to others. और वो ऐसे काम कर रहा है, ऐसी ह्यूमैनिटी दूसरे लोगों को दिखा रहा है कि वो सो मच लिटिल का मतलब है जो उनके लिए भी बेनिफिशियल नहीं है। जिन लोगों के लिए वो ये ट्रिफल्स कर रहा है, छोटे-छोटे काम कर रहा है ना, वो उन लोगों के लिए भी बेनिफिशियल नहीं है। मान लीजिए उसने किसी को ग्लव्स दिए, भाई वो जाके 20 रुपए के ग्लव्स खरीद लाएगा, तुम क्यों उसके लिए मेहनत कर रहे हो, ठीक है। तो वो दूसरों के लिए जो है ना बेनिफिशियल ज्यादा नहीं होती थी। And so much industry so little adventurous to himself. और उसके लिए क्या लगती थी, सो मच इंडस्ट्री लगती थी, मतलब बहुत ज्यादा मेहनत लगती थी। आप जो है क्रोशिया से, सिलाई से जो भी कुछ बुनते हो उसमें बहुत ज्यादा मेहनत लगती है और उसका क्रेडिट भी उनको नहीं मिलता था, मतलब वो बहुत ज्यादा उसकी तारीफ भी उन्हें नहीं मिलती थी। The same temper of mind and application to affair might have recommended him to the public esteem. अगर उसने, उन्होंने सेम टेम्पर ऑफ माइंड, जो अपनी स्किल्स हैं, ये सारी की सारी स्किल्स को प्रयोग किया होता, किस चीज में प्रयोग किया होता, बिजनेस में, बिजनेस में प्रयोग किया होता। जो भी टैलेंट उनके पास है, जैसे कि कुत्ते पक-, अ, कुत्तों का शिकार करने का टैलेंट है, है ना, खरगोश को पकड़ने का टैलेंट है, जो पतंग है उन्हें बनाने का टैलेंट है, मछली पकड़ने का टैलेंट उनके अंदर है, इन सारे टैलेंट को उन्होंने बिजनेस के रूप में अगर इस्तेमाल किया होता ना, तो आज पब्लिक स्टीम का मतलब है तो लोगों के बीच में उनकी पहचान होती, लोग उन्हें उनकी फैमिली के नाम से नहीं जान रहे होते, लोग उन्हें उनके ही नाम से जान रहे होते यदि उन्होंने ये सारी चीजें जो है एक बिजनेस के रूप में की होती। And have raised his fortune in another station of life. और आज उनके पास अपनी पहचान होती, अपना पैसा होता, उनके पास अपनी फॉर्च्यून होती, उन्होंने अपनी लाइफ के, अपने स्टेटस को बहुत ऊंचाई पर पहुंचा दिया होता। ठीक है। What good to his country और हिमसेल्फ, और जो वो काम करते वो उनके लिए भी गुड होता, उनकी कंट्री के लिए भी गुड होता। Might not a trader और merchant have done with such useful though ordinary qualification. और जो ये ट्रेडर हैं या फिर कोई भी मर्चेंट है, अगर उनके पास कोई छोटा सा भी टैलेंट होता है ना, वो अपने उस टैलेंट को किस में यूज करते हैं, अपने ट्रेड में यूज करते हैं, अपने व्यापार में यूज करते हैं। लेकिन Will Wimble के पास कई ऐसे टैलेंट थे, लेकिन उन्होंने इसे व्यापार में यूज नहीं किया। Will Wimble is the case of many a younger brother of a great family. और Will Wimble जो है ना, ऐसी बहुत सी फैमिली होंगी वहां पे, अगर आप यूरोप के अंदर देखोगे तो बहुत सी फैमिली में जो ग्रेट फैमिलीज हैं उनके बड़े बेटे को तो संपत्ति मिल जाती है, राजपाट मिल जाता है, लेकिन छोटे जो बेटे होते हैं वो ऐसे ही इधर उधर घूमते रहते हैं जिस तरह से Will Wimble हैं। ये Will Wimble अकेले नहीं है, ऐसे ऐसे और भी केस होंगे अगर वहां पे देखेंगे। Who had rather see their children starve like gentleman than thrive in trade or profession that is beneath their quality. देखिए यहां पर जैसे Will Wimble है ना, वो एक ग्रेट फैमिली से बिलोंग करते हैं, बड़े बेटे को तो साम्राज्य मिल गया और छोटा बेटा क्या करे, वो इसी तरह से धक्के खाए? नहीं। अब ये बड़ी फैमिली वाले क्या होते हैं, ये किसी छोटे ट्रेड में या प्रोफेशन में अपने बच्चों को नहीं लगाते। क्यों? क्योंकि बीनीथ देयर क्वालिटी का मतलब है कि उनकी फैमिली जो है ना वो बड़ी जगह से बिलोंग करती है, बड़े खानदान से बिलोंग करती है, तो उन्हें क्या लगेगा कि ये उनकी फैमिली की इंसल्ट है, चाहे उनके बच्चे क्या हो जाएं, वो भूख से मर जाएं, भूख से मर जाएंगे लेकिन छोटा काम नहीं करेंगे, जान जाए भैया खानदान की इज्जत ना जाए, ये सोचते हैं ये लोग। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। This humour fills several parts of Europe with pride and beggary. ऐसी चीजें आपको यूरोप के है ना बहुत जगह देखने के लिए मिल जाएंगी, जो अपने घमंड की वजह से, जो अपने परिवार की इज्जत की वजह से भीख मांगने के लिए मजबूर हो जाते हैं, लेकिन ये सोचते हैं कि बस हमारे परिवार की शान ना जाए। It is the happiness of a trading nation. और ये तो बहुत ही ज्यादा खुश नसीबी है किसकी, ट्रेडिंग नेशन, मतलब जिन देशों में व्यापार को बढ़ावा दिया जाता है, लाइक आर्स। यहां पर वैसे तो इंग्लैंड की बात की जा रही है, लेकिन इंडिया में भी आप देखोगे तो ट्रेड को जो है बढ़ावा ही दिया जाता है। दैट द यंगर सन, जो यंगर सन होते हैं, छोटे बेटे भी होते हैं, दो though incapable of any liberal art or profession may be placed in such a way of life as may perhaps enable them to with the best of their family. देखिए वैसे तो छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनके अंदर चाहे उनके अंदर कैपेबिलिटी हो या ना हो कोई प्रोफेशन करने की, कोई ट्रेड करने की, लेकिन जो जिंदगी है उन्हें ऐसा सबक सिखा देती है, ऐसे मोड़ पर ला देती है कि उन्हें कोई भी अगर काम करना पड़े तो वो कोई काम कर लेते हैं और वो अपनी फैमिली के लिए क्या करते हैं, जो भी कुछ ऐड कर सकते हैं उसकी इज्जत को, उसके फाइनेंशियल हेल्प में वो ऐड करते हैं। ऐसा नहीं है जिस तरह से Will Wimble कर रहे हैं। और छोटे जो बच्चे होते हैं ना, उन लोगों को जो ट्रेडिंग नेशंस हैं उनके जो छोटे बच्चे भी होते हैं ना, वो वो भी काम करते हैं, कोई ना कोई ट्रेड वो कर सकते हैं। Accordingly we find several citizen, और इसी तरह से हम बहुत सारे सिटीजन्स पाते हैं। आपने देखा होगा कि ऐसा नहीं है कि छोटे बच्चे जो फैमिली के होते हैं वो अच्छे अच्छे ट्रेड नहीं कर सकते, बिजनेस नहीं कर सकते, जॉब नहीं पा सकते, वो पा सकते हैं। हमने देखा है ऐसे सेवरल सिटीजन्स को, बहुत सारे लोगों को देखा है that were launched into the world with narrow fortunes. हमने देखा है कि लोगों ने बहुत छोटी छोटी संपत्ति से, बहुत छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट से क्या स्टार्ट किया था, बिजनेस स्टार्ट किया था। Raising by an honest industry to great state than those of their elder brothers. और उन्होंने उस इंडस्ट्री को कहां पर पहुंचा दिया, अपनी मेहनत से उन्होंने अपने उस छोटे से बिजनेस को उस जगह पर पहुंचा दिया जहां पर आप सोचते हो कि उसके बड़े बेटे की जो पूरी संपत्ति मिली हुई है वो संपत्ति भी जो है पीछे रह गई। उन्होंने ट्रेड में इतना ज्यादा नाम कमा लिया। तो ऐसा नहीं है छोटे बच्चे फैमिली के कुछ नहीं कर सकते, उन्हें मौका मिलना चाहिए, उनको भी, चाहे बिजनेस छोटा हो चाहे बड़ा हो, उनको अपने टैलेंट को इस्तेमाल करना ही चाहिए। इट इज नॉट इम्प्रोबेबल, ये इम्प्रोबेबल का यहां पर नोट भी लगा है और इम्प्रोबेबल भी है, दोनों के दोनों जो हैं नेगेटिव वर्ड हैं और ये बना रहे हैं positive word. It is possible, इसका मतलब है it is possible, but Wimble was formerly tried at divinity, law और फिजिक्स। जो Will Wimble हैं, देखिए Will Wimble ने क्या किसमें अपना हैंड ट्राई किया था, पहले इन्होंने कोशिश की वकील बनने की और फिर उसके बाद की फिजिक में, मतलब डॉक्टर वॉक्टर बनने की इन्होंने कोशिश की होगी इसके बाद। And that finding his genius, उन्होंने उसके बाद ये ट्राई करने के बाद अपने आप को क्या पाया, did not lie that way, वो इस, इस फील्ड में, इस प्रोफेस, प्रोफेशन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे क्योंकि इसके लिए बहुत मेहनत और पढ़ाई की जरूरत भी पड़ती है, वो इसको नहीं कर पाते क्योंकि उनका दिमाग किसमें चलता है, ट्रेड में चलता है। His parents gave him up at length to his own inventions, और उसके माता-पिता ने फिर क्या किया कि भैया देखो अब तुम ये नहीं करना चाहते हो तो जो भी कुछ तुम करना चाहते हो वो तुम करो। उन्होंने उन्हें आजाद छोड़ दिया जो भी कुछ वो करना चाहते हैं उसके लिए। But certainly however improper he might have been for studies of a higher nature. ये हम समझ सकते हैं कि चाहे वो जो हायर लेवल की स्टडी है जैसे कि लॉ है, फिजिक है, इसके लिए इम्प्रॉपर रहे हों, मतलब उसके लिए वो सुटेबल ना रहे हों, he was perfectly well turn for the occupation of trade and commerce. लेकिन वो परफेक्ट थे किस चीज के लिए, कोई ना कोई बिजनेस रन करने के लिए परफेक्ट थे, उनके अंदर स्किल्स थी।
As I think this is a point which cannot be too much inculcated. यहां पर Joseph Addison कहते हैं कि मुझे ये एक ऐसा पॉइंट लगा कि जिसको अपने मन में नहीं बैठाना चाहिए कि यदि आप लॉ नहीं कर पाए, फिजिक नहीं कर पाए तो आपको कोई और भी काम नहीं करना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं है। जिस काम में आप निपुण हो, जो भी काम आप करना चाहते हैं उसको कर सकते हैं। आए यहां पर फिर से देखिए Joseph Addison के बारे में बोला गया है। Joseph Addison कहते हैं I shall desire, मैं डिजायर करता हूं, मैं इच्छा व्यक्त करता हूं my reader, अपने रीडर से, to compare what I have here written, जो कुछ भी मैंने यहां पर लिखा है, with what I have said, और जो कुछ भी मैंने कहा है, in my twenty first speculation, और ये जो भी कुछ मैंने कहा है, जो भी कुछ लिखा है, वो मेरा मात्र एक अनुमान ही है। सभी को अपना बिजनेस करना चाहिए, जिसमें भी वो निपुण हैं उस काम को उन्हें करना चाहिए। I hope ये एसे आप लोगों के समझ में आया है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।